सिलवानी में भव्य कलश यात्रा के साथ श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ हुआ। श्री श्री एक हजार आठ श्री ब्रह्मचारी जी महाराज बापौली वाले मांगरौल धाम का सर्वप्रथम विजासन माता कांच मंदिर में भक्तों द्वारा भव्य स्वागत हुआ। कलश यात्रा में बड़ी संख्या में महिलाएं कलश लेकर श्री कृष्ण राधा का गुणगान करते हुए चल रही थीं। श्रद्धालु हरे रामा हरे कृष्णा की धुन पर झूमते गाते चल रहे थे। कलश यात्रा का जगह जगह स्वागत नगरवासियों द्वारा किया गया। सिलवानी नगर में शुरू हुई सात दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा में सर्वप्रथम विजयसेन मंदिर पर आयोजक परिवार के द्वारा मां विजयसेन मंदिर पर पूजन अर्चन की गई। इसके पश्चात कलश यात्रा आरंभ हुई। कलश यात्रा में सबसे आगे संयोजक परिवार के अशोक रघुवंशी और उनकी धर्मपत्नी अपने सर पर श्रीमद् भागवत कथा महापुराण को लेकर चल रहे थे। इसके पश्चात महिलाएं अपने सर पर कलश लेकर भगवान श्री कृष्ण व राधा रानी का गुणगान करते हुए चल रहे थे। बड़ी संख्या में श्रद्धालु भजन कीर्तन कर श्री कृष्ण का जयकारा लगाते हुए जय घोष कर रहे थे। बैंडबाजों, डीजे की भक्ति धुनों पर युवा थिरकते हुए चल रहे थे। जैसे ही हरे रामा हरे कृष्णा हरे रामा हरे कृष्णा की धुन छेड़ी तो कलश यात्रा में मौजूद श्रद्धालु झूमने पर मजबूर हो गए। कलश यात्रा विजयसेन मंदिर से प्रारंभ होकर सिलवानी नगर के मुख्य मार्ग होली चौक, बुधवारा बाजार, गांधी चबूतरा, बजरंग चौराहा से होते हुए कथा स्थल पहुंची। कथा स्थल पर पंडितों द्वारा मंत्रोच्चारण के साथ कलश यात्रा का विधि विधान के साथ पूजन किया गया। इसके बाद श्रीमद् भागवत कथा आरंभ हुई। सिलवानी से आशीष सैनी की रिपोर्ट।